आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं रत्नेश सोनी। पहले मुख्य समाचार। भारतीय वायुसेना के pilot wing commander Abhinandan Varthaman अब से कुछ देर बाद भारत पहुँचेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अतीत की तुलना में अब आतंकवाद से अलग ढंग से निपटा जा रहा है। ग्वालियर से हैदराबाद, बेंगलोर, कोलकाता और जम्मू के लिए जल्द शुरू होगी सीधी विमान सेवा और प्रदेश में दसवीं बोर्ड की परीक्षाएँ शुरू, बारहवीं की परीक्षाएँ कल से। अब समाचार विस्तार से। भारतीय वायुसेना के pilot wing commander Abhinandan Varthaman अब से कुछ देर बाद भारत पाक सीमा वाघा बॉर्डर पहुँचेंगे। उनके स्वागत के लिए जहाँ सुबह से बड़ी संख्या में लोग सीमा पर डटे हुए हैं, वहीं देश भर में लोग ढोल नगाड़ों के साथ बेसब्री से उनका इंतज़ार कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि पायलट विंग कमांडर अभिनंदन पर सभी देशवासियों को गर्व है। विंग कमांडर अभिनंदन भारत की सीमा में घुस आए पाकिस्तानी विमानों को रोकने के लिए गए थे। इस दौरान उन्होंने पाकिस्तान के एक विमान को भी मार गिराया था। इसी समय उनका विमान भी दुर्घटनाग्रस्त हो गया था और बाद में उन्हें पाकिस्तानी सेना ने गिरफ़्तार कर लिया था। भारत ने अभिनंदन की रिहाई के लिए पाकिस्तान को कड़ी चेतावनी दी थी। इसके चलते पाकिस्तान को उनकी रिहाई की घोषणा करनी पड़ी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि अतीत की तुलना में अब आतंकवाद से अलग ढंग से निपटा जा रहा है। उन्होंने आज कन्याकुमारी में कई विकास परियोजनाओं का शुभारंभ करते हुए आरोप लगाया कि पहले की सरकार 2008 के मुंबई आतंकी हमले का जवाब देने के मामले में खामोशी बन रही। अब वहीं अब आतंकवाद से निपटने के लिए सेना को पूरी आज़ादी दी गई है। प्रधानमंत्री ने कहा कि यह नया भारत है जहाँ आतंकी हमले करने वालों को पूरी कीमत चुकानी होगी। चुनाव के दौरान विकासखंड के स्तर पर सुविधा केंद्र बनाए जाएँगे। इनके माध्यम से चुनाव लड़ने के इच्छुक अभ्यर्थियों और मतदाताओं को जागरूक किया जाएगा। राज्य निर्वाचन आयुक्त बसंत प्रताप सिंह ने आज भोपाल में आयोजित ई गवर्नेंस मैनेजर, लोक प्रबंधकों और डाटा एंट्री ऑपरेटरों के प्रशिक्षण कार्यक्रम में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि स्थानीय निकायों के चुनाव में नाम निर्देशन और पत्र ऑनलाइन भरने की सुविधा दी गई है। अधिसूचना जारी होने से चुनाव परिणाम तक की प्रक्रिया ऑनलाइन की गई है। इसलिए पूरी प्रक्रिया को बारीकियों से समझा जाए और ये सुनिश्चित किया जाए कि इस काम में कोई गलती न हो। इस अवसर पर चुनाव आयोग द्वारा सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में किए गए नवाचारों की जानकारी भी दी गई। मुख्यमंत्री कमलनाथ के नेतृत्व में आज मंत्रालय के समक्ष वंदे मातरम और जनगण मन का सामूहिक गायन हुआ। इससे पूर्व शौर्य स्मारक से सामूहिक मार्च निकाला गया। इसमें जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा सहित बड़ी संख्या में आम लोग भी शामिल हुए।
निर्वाचन आयोग ने मतदान के समय मतदाता पर्ची के साथ ही पहचान संबंधी एक अन्य दस्तावेज़ लाना अनिवार्य होगा। आयोग ने इसके लिए ग्यारह अन्य प्रकार के दस्तावेजों में से एक दस्तावेज़ प्रस्तुत करने की सुविधा दी है। इनमें पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, शासकीय एवं सार्वजनिक उपक्रम द्वारा जारी पहचान पत्र, बैंक, पोस्ट ऑफ़िस द्वारा जारी पासबुक, पैन कार्ड, जनगणना आयुक्त द्वारा जारी स्मार्ट कार्ड, मनरेगा कार्ड, श्रम विभाग द्वारा जारी स्वास्थ्य कार्ड, फोटोयुक्त पेंशन दस्तावेज़ और आधार कार्ड शामिल हैं। अप्रवासी भारतीय मतदाताओं को मतदान के लिए अपना पासपोर्ट भी साथ लाना होगा। पर्यटन मंत्री सुरेंद्र सिंह बघेल ने आज भोपाल में आयोजित एक समारोह में पर्यटन क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए विभिन्न श्रेणियों के पुरस्कार प्रदान किए। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि राज्य में पर्यटन क्षेत्र में निवेश और रोज़गार के अवसर बढ़ाने के लिए ठोस प्रयास शुरू किए गए हैं। इसके लिए नए सिरे से योजना तैयार की जा रही है। समारोह में पर्यटन विभाग के प्रमुख सचिव हरिरंजन राव ने कहा कि पर्यटन जीवन के सभी पहलुओं को छूता है। इस पर फ़िल्म निर्माण के लिए निजी क्षेत्र और संस्थाओं के साथ मिलकर काम किया जाना चाहिए। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N देख सकते हैं। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक दिवसीय दौरे पर पाँच मार्च को धार आएँगे। वे यहाँ एक जनसभा को संबोधित करेंगे। हमारे धार संवाददाता ने बताया कि प्रधानमंत्री करीब तीन बजे हेलीकॉप्टर से धार पहुँचेंगे और सभा के बाद इंदौर होते हुए दिल्ली चले जाएँगे। ग्वालियर से जल्द ही स्पाइस जेट की आठ नई उड़ानें शुरू होंगी। सप्ताह में सातों दिन इस सेवा के शुरू होने से ग्वालियर, हैदराबाद, बैंगलोर, कोलकाता और जम्मू के लिए सीधी विमान सेवा से जुड़ जाएगा। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने आज यहाँ आयोजित एक कार्यक्रम में यह जानकारी दी। इस अवसर पर मौजूद स्पाइस जेट के चेयरमैन अजय सिंह ने बताया कि इन सेवाओं के लिए बुकिंग चार मार्च से शुरू हो जाएगी। पंद्रह अप्रैल से ग्वालियर, हैदराबाद और जम्मू के लिए विमान सेवा शुरू होगी, जबकि बेंगलोर के लिए एक मई और कोलकाता के लिए सुविधा पंद्रह मई से मिलने लगेगी। श्री सिंह ने बताया कि भोपाल से उदयपुर और चेन्नई के लिए भी दो नई उड़ानें इकतीस मार्च से शुरू हो जाएँगी। राजधानी भोपाल में पाँच मार्च को एक दिवसीय स्वरोजगार मेला और जागरूकता शिविर का आयोजन किया जा रहा है। इकबाल मैदान में होने वाले इस आयोजन में लघु उद्योग मंत्री आरिफ अकील मुख्य रूप से उपस्थित रहेंगे। इस मेले में स्वरोजगार योजनाएँ संचालित करने वाले बारह विभागों की जानकारी दी जाएगी। साथ ही बेरोजगार युवाओं को स्वरोजगार स्थापित करने के लिए मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। माध्यमिक शिक्षा मंडल दसवीं बोर्ड की परीक्षा आज से शुरू हो गई है, जबकि बारहवीं की परीक्षाएँ कल से शुरू होंगी। दसवीं की परीक्षा में प्रदेश भर में ग्यारह लाख बत्तीस हज़ार आठ सौ उनसठ परीक्षार्थी शामिल हुए। इस दौरान परीक्षा केंद्रों से सौ गज की दूरी तक धारा एक सौ चवालीस को प्रभावशील किया गया है। वहीं परीक्षा केंद्रों पर लगातार निगरानी के लिए उड़न दस्ते भी गठित किए गए हैं, ताकि नकल पर रोक लगाई जा सके।
हमारे संवाददाता ने बताया कि इस परीक्षा में भोपाल के पंचानवे परीक्षा केंद्रों पर उनतीस हज़ार नौ सौ उनचालीस नियमित और चार हज़ार तीन सौ अड़तालीस स्वाध्यायी परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल हुए। वहीं आगरमालवा ज़िले में सात हज़ार नौ सौ छियासी परीक्षार्थी शामिल हुए। ज़िले में बत्तीस परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। वहीं दस उड़न दस्तों का भी गठन किया गया है। मुरैना से प्राप्त समाचार के अनुसार ज़िले में परीक्षाओं के दौरान अनुचित साधनों का प्रयोग रोकने के लिए सख्त व्यवस्थाएँ की गई हैं। यहाँ कुल बत्तीस हज़ार पाँच सौ छियालीस परीक्षार्थी इस परीक्षा में शामिल हुए। ज़िले के बहत्तर संवेदनशील परीक्षा केंद्रों पर कड़ी निगरानी रखी जा रही है। शाजापुर ज़िले में पचपन परीक्षा केंद्रों पर चौदह हज़ार परीक्षार्थी आज परीक्षा में सम्मिलित हुए। आकाशवाणी भोपाल के प्रादेशिक समाचार एकांश द्वारा अंशकालिक अनुबंध के आधार पर इंदौर, मंदसौर, रतलाम, बालाघाट, मंडला और निवाड़ी जिलों में संवाददाताओं के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। अंशकालिक संवाददाता पीटीसी के लिए आवेदक के पास पत्रकारिता की डिग्री या डिप्लोमा और पत्रकारिता में कम से कम दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए। इसके लिए अधिकतम आयु सीमा पैंतालीस वर्ष रखी गई है। आवेदन जमा करने की तारीख बढ़ाकर 11 मार्च को कर दी गई है। अनुबंध की नीति, आवेदन पत्र का प्रारूप, अनुबंध की अन्य नियम और शर्तें समाचार सेवा प्रभाग की वेबसाइट www.newsonair.nic.in पर उपलब्ध है। आवेदन पत्र आकाशवाणी भोपाल से भी प्राप्त किए जा सकते हैं। अब आकाशवाणी के समाचार सुनना और भी आसान हो गया है। समाचारों पर आधारित नए चैनल न्यूज़ ऑन एआईआर को पिछले दिनों शुरू किया गया। यह चैनल फ्री डिश के डीटीएच चैनल नंबर एक पर उपलब्ध होगा। वहीं विविध भारती को चैनल नंबर पाँच पर सुना जा सकेगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रदेश भर में कल से दो दिवसीय मतदाता जागरूकता शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। इनमें नए मतदाताओं के नाम सूची में शामिल करने के साथ ही उन्हें मतदान के लिए प्रेरित किया जाएगा। शहडोल ज़िले के सोहागपुर जनपद में मुख्यमंत्री सामूहिक कन्या विवाह योजना के तहत 180 जोड़ों का विवाह कराया गया। मुरैना में ग्वालियर अहमदाबाद एक्सप्रेस तीन मार्च से रुकेगी। इस अवसर पर सांसद अनूप मिश्रा अन्य रेल सुविधा शुरू करेंगे। गुना ज़िले के बांसखेड़ी में तीन मार्च को जिला स्तरीय लोक कल्याण शिविर आयोजित किया जाएगा, जिसमें आम जनों की समस्याओं का निराकरण होगा। नीमच में केंद्रीय नारकोटिक्स ब्यूरो ने सत्यासी किलो से ज़्यादा अफीम जब्त की है। इसके अलावा चालीस किलो से ज़्यादा अफीम मिल, मिला पानी भी बरामद किया है। एक व्यक्ति को गिरफ़्तार भी किया गया है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भारतीय वायुसेना के pilot wing commander Abhinandan Varthaman अब से कुछ देर बाद भारत पहुँचेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि अतीत की तुलना में अब आतंकवाद से अलग ढंग से निपटा जा रहा है। ग्वालियर से हैदराबाद, बेंगलोर, कोलकाता और जम्मू के लिए जल्द शुरू होगी सीधी विमान सेवा। और प्रदेश में दसवीं बोर्ड की परीक्षाएँ शुरू, बारहवीं की परीक्षाएँ कल से। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचारों का ये बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।